हेलो गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों अभी जो है कि मैं वहां पर गया था जहां पर मालिक मुझे रहने के लिए बोल रहा था, तो वहां पर जाने के बाद से सब कुछ देखा हूं और उसका वीडियो भी बनाया हूं। आप लोग देखे होंगे वीडियो कुछ लोग, और नहीं देखे हैं तो आप जा कर के देख सकते हैं। इसके बाद वाला जो वीडियो है वही वाला वीडियो है। तो वहाँ पर सब कुछ तो ठीक है, रहने के लिए खाने पीने का कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन बस दिक्कत यही है कि वहाँ पर अकेले रहना पड़ेगा और थोड़ा मुश्किल होगी दोस्तों। तो मैंने मालिक से बोला है कि इस बार नहीं अगले बार आएंगे तब जाएंगे। तो मालिक बोल रहा है कि अभी देख रहे हैं, अभी कोई कन्फर्म नहीं है, लेकिन जा भी सकते हो नहीं भी जा सकते हो। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि मैं जितना बकरी लाने वाला हूँ उतना बकरी अभी नहीं आई है, अभी बहुत ही कम है, क्योंकि जितना वो बोल रहा था उसके हिसाब से अभी आधा भी नहीं बकरी हुई है। तो इतना बकरी रहेगा तो नहीं भेजेगा, लेकिन ढूंढ रहा है वो बकरी, किसी अरबी शेख का और भी बकरी मिल जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा, जिसके पास होगा वो अगर ख़रीद करके ला देगा तब तो भेजेगा, यानी कि तीन चार सौ बकरी अगर हो जाएगी तभी भेजेगा। अभी तो ज़्यादा से ज़्यादा चालीस पचास बकरियां हैं, और चालीस पचास बकरियां रहेंगी तो नहीं भेजेगा। तो वही हम सोच रहे हैं, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। नहीं भेजेगा तो सही रहेगा, क्योंकि दूसरा बार में पता नहीं देखा जाएगा आना है कि नहीं आना है, लेकिन तो फ़िलहाल में तो ना भेजे तो सही रहेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, यही वो सारी बकरियां हैं, भेड़ भी है बकरी भी है, आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने जितना भी भेड़ बकरी देखा है एक ही तरह देखा है, बिल्कुल ऐसे ही देखा है। बकरी का भी जो है कि ए, कान और मुंह सफ़ेद होता है, बाकी पूरा शरीर ब्लैक होता है। जितनी भी बकरियां देखने को मिलेंगी एक ही जैसे देखने को मिलती हैं। वहाँ पर देख सकते हैं बच्चे भी बिल्कुल उसी तरह से हैं और भेड़ भी एक ही तरह से हैं, जैसे भेड़ है वैसे एक ही तरह से है। हल्का फुल्का का फ़र्क पड़ जाता है, लेकिन सारी भेड़ भी एक ही जैसी होती है। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो कुछ इस प्रकार से होती है। तो दोस्तों अब देखा जाएगा क्या होगा। मैं तो यही चाहता हूँ कि नहीं जाना पड़े तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, अगर जाना पड़ेगा तो दिक्कत हो जाएगा।
चलिए ठीक है दोस्तों, जैसा होगा वैसा हम आप लोगों को बताएंगे। लेकिन कोई भी अगर saudi Arab में आता है, अगर उसको आराम का काम मिल जाता है तो ये ना सोचे कि उसका काम ऐसे ही बरकरार रहेगा। उसको कब क्या करना पड़ जाएगा ये कोई गारंटी नहीं है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप हाउस ड्राइवर में भी आए हैं तो गाड़ी चला रहे हैं, तो ये मत सोचिए कि आपको गाड़ी ही चलाने के लिए हमेशा मिलेगा। आपका बीच में काम चेंज हो सकता है, आपको कुछ और भी काम करने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैं जो है कि हाउस ड्राइवर में ही आया था, लेकिन यहाँ पर आने के बाद से ये वाला काम करना पड़ रहा है। और मुझे भी नहीं पहले पता था कि ऐसा ऐसा मेरे साथ होगा, लेकिन चलिए अब क्या करेंगे, मजबूरी है, रहना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। आए हैं तो भाई पैसा तो मिल रहा है ना, पैसा कमाना पड़ेगा, पैसा कमा करके ही जाना पड़ेगा। अगर ऐसे चला जाएंगे तब तो और ज़्यादा दिक्कत होगा। लेकिन चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में। लेकिन दोस्तों आप लोग प्लीज़ मेरे, मेरा सपोर्ट कीजिए, मेरा बहुत ही ज़्यादा रीच डाउन हो गया है। लाइक शेयर कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, अभी के लिए बाय, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में।